तो पाकिसान और इंग्लेंड के बीच पहला ODI हुआ खतम और जी इंग्लेंड डगतों कमाल ही कर दिया क्या क्या परफॉर्मेंस थी मतला पूरे 15 प्लेयर उनके दो दिन पहले जो हैं कॉरिंटीन हो गए थे बिल्कुल ही नई टीम थी 15 लड़कों के जिसमें के बैन स्टोक पाकिसान को और जो हमारे ट्रेट थे वह एड़ दे प्रॉफिटेबल रहे लेकिन हम फिर भी इतना ज्यादा प्रॉफिट इस पे नहीं निकाल पाए लेकिन हमने प्रॉफिट करा क्यूंकि जब वन साइड मैच होते हैं तो आपके जो ट्रेड होते हैं वह इतने सही सावि नहीं होते हैं पाकिसान ने बहुत ज़्यादा डिसपॉइंड करा जिस तरीके की टीम है उनको इस तरीके की परफॉर्मेंस तो बिल्कुल नहीं देनी चाहिए थी नहीं कोई बात नहीं होता रहता है क्रिके डैय और स्पोर्ट्स बैडिंग में हम कभी कम प्रॉफिट बहुत ही जबर्दस ग्राउंड है और दूसरा मैच होगा दस जुलाई को साड़े तीन वजे तो कैसे हम इस सेरीज को बनाए प्रॉफिटेबल हमने पहले मैच प्रॉफिट बुक करा और मेरी कोशी शेह रहेगी कि आप बचे वे दोनों मैजिस में भी प्रॉफिट बुक बहुत ही जबर्दा से बैट है जैक करॉली बहुत ही बैर है और जो इनका वाइट एलिडी चल रहा है उसमें काफी रंट बना चुके हैं तो काफी इन पॉर्म बैस मेने तो आप ज़रू बैक करें जैक क्रॉली की प्लेयर प्रॉफिट जो है वह 33 प्लस करॉस हो जाएगी आपको मैं एक बार फिर से बता दूँ कि कैसे के लिड़ोगी है प्लियर प्रफॉरमिंस अगर क्रॉली एक रण मारेंगे इन्हें मिल जाएंगे एक पॉइंट और अगर ये एक कैश पकड़ लेंगे तो इन्हें पूरे मिल जाएंगे दस पॉइंट तो आज जाएंगे इस मैश क्रीटिब नमबर टू की तरफ तो इस मैश मैंने बैक कर रहा है कि इंग्लिंड टीम की हाइस्ट रहेगी ओबनिक पार्णशेप जो कि करते हैं फिल सॉल्ड और डेविड मलान बहुत भी बैदरिन ये पेयर है वहीं बात करें पाकिस्तान की तो म तो आज जाते हैं स्माश क्रीटिब नमब टू की तरफ डेविड मलान एक बार फिर से मेरी लिस्ट माज चुके हैं बहुत ही बैतरीन ये प्लेयर हैं और बल्ले बास तो समचानते ही हैं अगर मैं बात करूं मलान की तो कैजिस भी बहुत शान्दा तरीके से पकड़ते हैं और बल्ले के साथ तो ये काफी टाइम से रन बनाए जा रहा हैं तो इनकी मैंने प्लेयर परफॉर्मेंस एक बापिट से बैक कर रहे हैं 35 प्लस की 1.83 और इस पर भी मैंने अपना डबल इस्टेक लगाया है 1.666 का आपको इस पर मिल रहा है नेट प्रॉफिट तो आप प्लेयर प्लस क्रॉफिट प्लस क्रॉफ हो जाएगी 1.83 और डबल इस्टेक है 1.666 का इस पर मुझे मिल रहा है टोटल मुनाफा अगर हम बात करें बाबार आजम की तो जीरो पर आउट हो हैं बहुत कम बार यह हम देखते हैं कि बाबार आजम जीरो पर आउट हो जाएं बहुत ही बैक्तिरिंगे प्लेयर हैं और रैंकिंग्स भी बताती हैं कि कितने टॉप कॉलिटी प्लेयर हैं तो आप जरूर बैक करें कि इस मैच में यह जरूर 30 प्लस क्रॉफ करने में कामियाब हो जाएंगे तो आई जलते हैं इस मैच की लास्ट वेनी के टिप नमबर 5 की तरफ तो इस मैच में आप बैक करा है कि इंग्लेंड की टीम जो है वो सबसे जादा चौके मारने में कामियाब रहेगी 1.85 वाट्स हैं नेट प्रॉफिट है सिंगल स्टेक का साड़े 800 रुपे का तो आप ज प्रॉफिबर लाएं तो यह पांच जिप्स मैन आपको रिकमेंड करें आर आपको कहां पर जाकि स्टेक लगाना है इसी वीदियो के जो मैं वीडियो यह अप्लोड कर रहा हूं इसी वीडियो के मैंने नीचे एक डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डाला है बैट 365 का लिंक आ मिलता है वेलकम बोनस भी तो जाएए देर मत करिए करिए साइन अप और करिए आप खेलना शुरू और क्रिट टिप से मैश प्रेडिक्शन जो यह चैनल है इसको आप ज़रूर सब्सक्राइब करें बेल अगन को भी टाइप करें इस आपको तुरंधी नोटिफिकेशन मिलती है कि मैंने चैनल पर कौन सी न्यू वीडियो अपलोड की है तो मिलता हम से नेक्स्ट वीडियो में टिल देंड टेक कियर बाबाई